आप बस अपने मन में ही जीते हैं, तो सब कुछ उबाव बोरिंग हो जाएगा, क्योंकि मन का सौभाव है धोराते रहना, जो लोग बिलको लूप चुके हैं, निराश हैं, और जीवन के उबावपन को जहल रहे हैं, लोग बस एक जीवन उबाव नहीं हैं, उबावपन मन का सौभाव है, यानि अगर आपने अपने दिमाग को ढिला छोड़ रखा है, मतलब आप जानते ही नहीं कि इसका क्या करना है तो अगर आपको इसका इस्तमाल करना नहीं आता, तो मन आपको इस्तमाल करेगा और खा जाएगा, तो पूरी आध्यात्मिक प्रक्रिया बस यही है आपके जीवन के किसी भी पल में अगर आप बस उपर देखें, तो आप आस्मान का एक नया हिस्सा देख रहे हैं, क्योंकि धर्ती घूम रही है किसी भी पल अगर आप उपर देखें, तो आप आकाश का एक नया हिस्सा देख रहे हैं, यह भहुत रोमांचक है पृत्वी हर समय घुमती रहती है, किसी भी पल, कुछ भी वैसा नहीं है, सब कुछ बदल रहा है अगर आप जीवन को लेकर जीवित हैं, तो आपको जीवन में कभी उबावपन नहीं पता चलेगा अगर आप जीवन के लिए ही जीवित नहीं हैं बलकि आप बस अपने मन में ही जीते हैं तो सब कुछ उबाव बोरिंग हो जाएगा क्योंकि मन का सौभाव है धोराते रहना जो लोग बिलको लूब चुके हैं, निराश हैं और जीवन के उबावपन को जहल रहे हैं लोग बस एक एक सब्ता के या एक वीकेंड के प्रोग्राम में आते हैं और अचानक उन्हें सब कुछ ताजा लगने लगता हैं क्योंकि उनकी आँखों का मूतिय अबिंद साफ हो गया है तो मूतिय अबिंद से बोजिल दिमाग साफ हो गया है और वो पाते हैं कि अचानक उनके लिए सब कुछ सुन्दर हो गया है खासकर कि वो लोग जो भावसपंदन से गुजरते हैं उनके लिए बाहर जाते हैं, अचानक वो वही पुरानी चीज़ों को लेकर उत्साहित हो जाते हैं तो क्या पुराना है, वो असल में आपके मन के कारणा आता है, नहीं तो स्रिष्टी में कुछ भी पुराना नहीं है कहीं भी कोई चीज़ पुरानी नहीं है, हर चीज़ गूंज रही है और हर समय खुद को बना रही है एक चटान भी हर पल नए जीवन से स्पंदित हो रही है, लेकिन पुरानी चीज़ सिर्फ दिमाग में होती है किलकि मन अतीत की याद से काम करता है, एक बार आपका मन दोहराने लगता है, तो जीवन में आपको न शांती पता होगी, ना आनंद और नहीं ज्ञान समय आ गया है कि आप ध्यान करें और इस दोहराते रहने से परे चले जाएं